तो ये जो एफिशिएंसी इक्वेशन हमने देखी थी पहले, उसमें दो वेरिएबल हैं। जैसे आपने देखा था कि जो cold, T cold, T cold किससे रिलेटेड है? जो रिजर्वायर जिससे हमने, जिसमें हमें जितने एक्स्ट्रा एनर्जी थी उसको फेंकी, और टी हॉट वो रिजर्वायर जिससे हमने एनर्जी ली, तो उनका जो रेशो है one minus T C over T H, वो आपको एफिशिएंसी पूरी देगा। अब इसको ज़रा अगर बैठ के सोचेंगे इस, इसमें से क्या क्या चीज़ें निकलती हैं, तो अब ये जैसे एक एग्जाम्पल ये है कि एक इंजन है, वो दो टेम्परेचर में चल रहा है, 800 डिग्रीज, और उसके जो बाहर का टेम्परेचर है वो 40 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो कोल्ड क्या है, जो अगर आप फ़र्ज़ किया आप गाड़ी चला रहे हैं तो इंजन के अंदर का टेम्परेचर रिजर्वायर वाला टेम्परेचर है, टी हॉट को। टी कोल्ड क्या है, जो बाहर का टेम्परेचर है, जो जो शहर का टेम्परेचर है वो टी कोल्ड है। तो उन दोनों को कंपेयर करें तो वो फार्मूला जो लगाएं T H over T C का वाला, तो वो आप कैलकुलेट करें तो उसकी एफिशिएंसी सेवेंटी परसेंट बताते हैं। तो ये मैंने एक सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे दिया है कि इस एफिशिएंसी को कैसे इवेलुएट करते हैं, लेकिन सत्तर फीसद अभी कोई ऐसा प्रोसेस हमें समझ ही नहीं आया जिसमें सत्तर फीसद किसी चीज़ की एफिशिएंसी हो। क्या, किस चीज़ की एफिशिएंसी है? कन्वर्जन की, ठीक है ना। आपने हीट ली और काम किया, कितनी परसेंट ही का, जो हीट ली है उसको हम काम में यूटिलाइज कर सकते हैं। अब आप देखें ज़रा, जो गाड़ी होती है ना आपकी, जो गाड़ी चलाते हैं सादी, ये इसके पेट्रोल वाली गाड़ी, उसकी एफिशिएंसी उन्नीस बीस फीसद होती है, बीस फीसद। इसका मतलब अस्सी फीसद आपकी जो है एनर्जी वो ज़्यादातर आप टेल पाइप जो आपका है ना उसमें से निकल रही है, अस्सी फीसद <laughs> एनर्जी। तो अब डीजल एनर्जी थोड़ा सा बेहतर होता है, पच्चीस तीस फीसद हो जाती है। सोलर सेल की जो एनर्जी होती है, जो सूरज की एनर्जी लेके उसको इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट हो जाता है, वो भी बीस फीसद है। तो इसका मतलब अस्सी फीसद एनर्जी का तो कुछ कर ही नहीं सकते। अब वो क्या इस काबिल है उस एनर्जी के कुछ काम लिया जा सके? अब आप अंदाज़ा करें कि जो टेल पाइप से आपकी एनर्जी बाहर निकल रही है उसको क्या करेंगे उसके साथ। कुछ लोगों ने अभी एक नई बनाई है चीज़ें जिस उसको एनर्जी के लेके उसका एक दो फीसद और इस्तेमाल हो जाए, एक दो फीसद बस, उससे ज़्यादा नहीं। तो सारी कार के अंदर बीस फीसद एनर्जी आपकी इस्तेमाल हुई है, बाकी सब ज़ाया हो गई। हमारे अपने करने से कुछ नहीं, लेकिन बस ये Thermodynamics का उसूल ये है। तो अब इसकी एफिशिएंसी कैसे बढ़ा सकते हैं? तो आप ज़रा सोचें। अब उसके सोचने का तरीका सिर्फ ये है कि इस फॉर्मूले को देखें, T C over T H, one minus T C over T H. T C over T H जितना ज़ीरो होगा एफिशिएंसी बढ़ती जाएगी, राइट? वन चाहिए हमें, one times one hundred is hundred percent. लेकिन T C over T H को बढ़ाने के लिए, ये रेशो जो है बढ़ाने के लिए टी एच जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा करें या टी कोल्ड को कम से कम करें।
टी एच का मतलब है कि इंजन के टेम्परेचर को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएं। कितना बढ़ा सकते हैं? इंजन ब्लॉक होता है कास्ट आयरन का, तो उसकी एक मेल्टिंग पॉइंट होती है हज़ार बारह सौ के करीब, तो उससे ज़्यादा तो नहीं जा सकते वरना पूरा इंजन ही मेल्ट हो जाएगा। इस वजह से इंजन को इतनी सख्ती से उसको कूल करना पड़ता है। ज़रा सा पानी कम हो गया तो इंजन बैठ गया, तो वो उसकी एक लिमिट होती है, उससे ज़्यादा नहीं जा सकते। और टी कोल्ड का क्या है, बाहर का जो टेम्परेचर है उसमें तो हमारा कोई दखल ही नहीं है। अगर गर्मी आ गई तो आपकी एनर्जी कार की एफिशिएंसी पंद्रह फीसद रह जाती है, उन्नीस फीसद से पंद्रह फीसद कम, क्योंकि बाहर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमारे हाथ में हैं, कुछ चीज़ें जो हमारे हाथ में बिल्कुल नहीं है, जिसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते, उसी से काम चलाना पड़ता है उन्नीस फीसद एफिशिएंसी से एवरेज में। तो बहुत सारी चीज़ें, अब ये सिर्फ कार पे लायक नहीं है ये चीज़ें। आपकी एयर कंडीशनर है उसकी भी एक एफिशिएंसी होती है, आपका जो रेफ्रिजरेटर है उसकी भी एक एफिशिएंसी होती है, सारी आपकी मोटरसाइकिल है उसकी भी एक एफिशिएंसी होती है, हर एक की चीज़ एफिशिएंसी होती है। हम अब यहाँ पे भी अब आप जाएं अगर अप्लायंस स्टोर में तो उसके ऊपर लिखा होता है गाइड, ये जो आपकी ये seasonal energy efficiency ratio SEER के गर्मी में और सर्दी में फ़र्क कितना है उसके हिसाब से क्या रेशो है, वो उस पर लिखा होता है। आप उसे देख लें, जितना ज़्यादा से ज़्यादा रेशो होगा वो उतनी अच्छी से अच्छी वो अगर हायर का ख़रीदें शायद उसका अच्छा हो, दूसरे का ख़रीदें शायद उसका इतना अच्छा ना हो, लेकिन उस नंबर को कंपेयर करना ज़रूरी होता है। उससे बिजली के इस्तेमाल में कितनी कमी होगी कितनी ज़्यादा होगी वो, वो उस पर बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ता है। तो ये चीज़ें सिर्फ Thermodynamics के कंसीडरेशन के बाद आती हैं। पहले का उसूल, दोनों उसूल, दूसरे का उसूल, ये दोनों उसूलों को समझ के फिर ये फ़ैसला करना पड़ता है कि ये प्रोसेस जो है ये इतने एफिशिएंट है, क्या ये ठीक है कि इसे करना चाहिए ऐसा कि नहीं। बाज़ मरतबा कोई अपने पास वो फ़ैसले की गुंजाइश ही नहीं रहती। जैसे मैंने आपको बताया सोलर सेल्स हैं, बीस फीसद बीस फीसद की एफिशिएंसी से चलते हैं और चलते रहेंगे, उससे ज़्यादा थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाएगा लेकिन उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। कुछ ऐसे फार्मूले हैं जो कभी मैं जब सोलर सेल पे जाएंगे तो समझाऊंगा कि शायद पचास फीसद तक के भी पहुंच जाए, लेकिन वो बहुत ही महंगे फार्मूले हैं जो आम आदमी के बस की बात नहीं है। और जो आम आदमी के बस के बात का सोल्यूशन है ना, वो तो फिर मैं उसको सोल्यूशन नहीं समझता, वो एक ख़ास किस्म के लोगों के लिए, ख़ास किस्म के कौमों के लिए है, वो हमारे लिए नहीं है वो।